फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपको मेरे चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा शॉपिंग हॉल। मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत सारे कपड़े खरीदे हैं और ये मैंने ऑनलाइन नहीं मंगवाए हैं, ऑफलाइन जाके मैंने लिए हैं Reliance Trend से। जी हाँ, Reliance Trend पे चल रही थी सेल, जब मैंने ये जाके लिए 50% ऑफ चल रहा था। और भाई क्या मस्त कपड़े मुझे मिले हैं, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करती हूँ। बहुत ही मस्त कपड़े थे, मतलब मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था 50% सेल जब भी, भी कहीं लगती है ना, मुझे लगता है बच्चे कुचे कपड़े बेच रहे होंगे, ऐसा मुझे हमेशा लगता है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं था। 50% सेल ही I think लगी थी इंडिपेंडेंस डे के टाइम पे, तो अभी तो वो नहीं होगी, बट हाँ आप जाके कलेक्शन ज़रूर ट्राई कर सकते हो, बहुत मस्त कलेक्शन था। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली जो मैंने दिशा और शिवांश के लिए लिए हैं। एक्चुअली हम लोग अभी ट्रैवल प्लान कर रहे हैं, तो उस टाइम के लिए मैंने ये लिए थे। तो फोटोज़ मैं जो भी साइड में लगाऊंगी ना वो उस ट्रैवल की होंगी, तो ये वीडियो सोच लो <laughs> आज मैं शूट कर रही हूँ, तो पोस्ट जब होगा ना ये एक महीने बाद पोस्ट होगा। <laughs> सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, एक डांगरी मैंने ली है दिशा के लिए, ये मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत अच्छी लगती है मुझे डांगरी, बचपन में मैंने कभी नहीं पहनी, बट अब मेरे को जब भी दिखती है ना मैं दिशा के लिए ले लेती हूँ। ये उसके अंदर की टी शर्ट है और ये है ड्रेस। जी हाँ, ये आप देखो बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है, येलो कलर और वाइट कलर वैसे ही बहुत अच्छा लगता है साथ में। तो ये इसके अंदर की सिंपल टी शर्ट है। अगर मैं टी शर्ट आपको दिखाऊँ तो ये स्ट्रेचेबल है, तो आप अपने बच्चे की एज के हिसाब से ले, ले सकते हो। वैसे मैं अगर मेरी बात करूँ, मैं अपने दोनों बच्चों को साथ में लेकर गई थी, आउटिंग की आउटिंग हो गई, शॉपिंग की शॉपिंग हो गई। <laughs> तो ये मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत ही प्यारी मुझे लगी इसकी डांगरी जो है ना, ये आप देखो, ये इसके फ्रंट में है, यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी भी मिलती है और ये टसल्स लगे हुए मिलते हैं। यहाँ पर एक कोटेशन लिखी हुई है, all you need is love. यहाँ पर आपको बटन्स मिल जाते हैं, पीछे की तरफ आपको इस तरीके की डोरी मिल जाती है, तो इसे आपने आगे लगा लेना है। अगर मैं बात करूँ इसकी जो ये स्कर्ट है ना, ये बहुत ज़्यादा फ्लेयर्ड नहीं है, मतलब ये एक तरीके की स्ट्रेट स्कर्ट होने वाली है जिसमें आपको दोनों तरफ पॉकेट्स भी मिलती हैं। ये आप देखिए, तो बच्चा कुछ रखना चाहता है, टॉफ़ी वॉफ़ी खाता रहता है आपका बच्चा, चिटपुट रखना चाहता है, तो इसमें आप रख सकते हो पॉकेट्स। ये स्ट्रेचेबल है, मैं आपको इसका फैब्रिक दिखाती हूँ। तो ये स्ट्रेचेबल है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है स्ट्रेचेबल, बट हाँ बहुत अच्छी लगती है पहनने के बाद। पीछे की तरफ आपको इसमें ना लास्टिक लगा हुआ मिलता है, तो आप जब बच्चे को पहनाते हो तो उसे कंफर्टेबल भी रहता है। ये आप देख सकते हो, मैंने जो साइज़ लिया है 15 से 16 साल के बच्चे का लिया है, क्योंकि दिशा थोड़ी सी हेल्दी है, टचवुड <laughs> थोड़ी सी हेल्दी है वो। तो मैंने तो हमेशा जब भी बच्चों के कपड़े मैं लेती हूँ ना ऑफलाइन घर, घर के आसपास स्टोर से जाके लेती हूँ, तो बच्चों को साथ में ले जाती हूँ। सेकंड ड्रेस जो मैंने मंगवाई है दिशा के लिए, ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। मैं तो ढूंढ रही थी कि मेरे लिए भी मिल जाती तो मैं अपने लिए भी ले लेती। <laughs> बहुत ही प्यारी है ये, ये आप देख सकते हो इस तरीके की है, सिंपल स्ट्रेट सिंगल ड्रेस है ये, बट ये बहुत अच्छी लग रही है। अगर आपका बच्चा थोड़ा सा हेल्दी है, आप चाहते हो कि उसका टमी फैट ना दिखे, तो आप इस तरीके की ड्रेस आप अपने लिए, अपने बच्चे के लिए, दोनों के लिए ले सकते हो। अगर आपको भी टमी फैट की प्रॉब्लम है ना, तो आप इस तरीके की लेयर्ड ड्रेस पहनो, ये बहुत अच्छी लगती है। अंदर से मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें इस तरीके का फैब्रिक लगा हुआ है और जो इसकी जो बाहर वाला फैब्रिक है ना, ये स्ट्रेचेबल है। इसमें आप देखोगे ना ये प्लीट्स बनी हुई है, तो ये बहुत अच्छी लुक में आ रहा है। ये आप देखोगे पीछे की तरफ आपको गला, क्योंकि इसका बहुत छोटा है तो पीछे की तरफ आपको इस तरीके से बटन लगा हुआ मिलता है। बहुत प्यारी ये मुझे कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगा है इसका। मैं आपको दिशा की, शिवांश की जब भी वो पहनेंगे उनकी फ़ोटो साइड में लगा दूंगी। मैंने अभी तक इसके टैग भी नहीं निकाले, क्योंकि क्या होता है ना, मैं सोचती हूँ कि पहना दूंगी फिर वॉश कर लूँगी उसके बाद वीडियो शेयर करूँगी, तो कपड़े की ना लुक भी थोड़ी सी चेंज हो जाती है और समटाइम्स मेरे बच्चे कुछ ना कुछ खाने खाते पीते गिरा भी देते हैं कपड़ों में, तो इसलिए मैंने सोचा इस बार पहले वीडियो शूट कर लेती हूँ। <laughs> तो ये आप देख सकते हो बहुत प्यारी ड्रेस है, स्ट्रेट ड्रेस है ये और बहुत ही डिसेंट है। नेक्स्ट, क्योंकि मुझे इसका पैटर्न बहुत अच्छा लग रहा था तो मैंने सेम पैटर्न में दूसरा कलर लिया है। ये कलर बहुत ही ब्यूटीफुल है, ये आप देखो पीच कलर की है ये, जिसमें वाइट और ब्लू कलर का फ्लोरल प्रिंट हो रखा है। बहुत ही डिसेंट बट बहुत ही स्टाइलिश। एक्चुअली ये सेल आई थिंक इस वजह से भी लगी हुई थी क्योंकि अब दिल्ली में सर्दी आने वाली है तो वो अपना समर कलेक्शन को थोड़ा सा निकाल रहे थे, तो इसलिए भी सेल लगी हुई थी। तो अभी भी अगर आप सितंबर अक्टूबर में भी लेना चाहते हो ना तो जाके ले सकते हो, वहाँ पे किसी ना किसी अलग नाम से सेल लगी हुई होगी, क्योंकि उन्हें समर कलेक्शन तो निकालना ही है बाहर, ताकि वो अपना विंटर कलेक्शन उसमें सेट कर सकें, अपने <laughs> वार्डरोब जो होते हैं ना उनके उसमें सेट कर सकें। एक मैंने लिया है दिशा के लिए ये इस तरीके का, ये दोनों चीज़ अलग अलग हैं बट मैंने टी शर्ट सेम मैचिंग की ढूंढ के एक सेट बना लिया। वैसे आप चाहो तो अलग अलग ले सकते हो। ये है बॉटम वेयर, ये बहुत ही प्यारा है। एक मैंने सेम ऐसा ही ग्रीन कलर का लिया है, वो अभी वो पहन चुकी है तो वो अभी धुला हुआ है। ये आप देख सकते हो बहुत स्ट्रेचेबल है और इसकी लुक बहुत अच्छी है। ये आप देखिए पॉकेट्स मिलती हैं इसमें, बहुत ही कंफर्टेबल है, जॉगर की तरह भी पहना सकते हो आप उसे, और कंफर्टेबल अगर स्टाइलिश टी टी शर्ट के साथ पहना दोगे ना तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये देखो, ये दिशा के लिए मैंने इसके साथ के लिए टी शर्ट ली है, बहुत ही प्यारी सी। ये इस तरीके की है जैसा आपको लगेगा श्रग है, बट नहीं, ये सिंगल पीस टी शर्ट है। इसके स्लीव्स बहुत अच्छे हैं, मतलब डिसेंट और बहुत ही स्टाइलिश, साथ के साथ स्टाइलिश भी हो गए और डिसेंट भी हो गए। मैं बहुत जल्दी जल्दी दिखाने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि पाँच मिनट की वीडियो हो चुकी है और अभी शिवांश के बहुत सारे कपड़े हैं, उसके तो ज़्यादा लिए उल्टा मैंने <laughs> क्योंकि वो बहुत जल्दी ख़राब करता है कपड़ों को, वो इतना दौड़ता भागता है ना कि उसके कपड़े बहुत जल्दी ख़राब होते हैं। तो मैं जब भी ट्रैवल करती हूँ उसके लिए दो चार जोड़ी कपड़े हमेशा एक्स्ट्रा ही ले जाती हूँ। शिवांश के लिए मैंने एक लिया है बॉटम। मुझे इस तरीके के बॉटम बहुत अच्छे लगते हैं जिसमें बटन वटन का चक्कर नहीं होता, क्योंकि वो अभी बटन खुद से नहीं खोल पाता है तो उसे सुसु सुसु जाना होता है ना तो वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाता है, तो उसे चाहिए होता है कि मम्मा बटन वाला नहीं लेना मेरे लिए, मेरे लिए नाड़े वाला लेना। तो ये नीचे की तरफ से भी आपको इस तरीके से मिलता है, तो अगर एक दो इंच बड़ा भी आप लेते हो तो वो ऐसा नहीं है कि बच्चे के पैर से निकलेगा, बिल्कुल भी नहीं निकलता है। यहाँ पर आप देखोगे प्रिंट हो रखा है, पॉकेट्स आपको मिल जाती हैं और ऊपर की तरफ से बहुत ही अच्छा लास्टिक मिल जाता है। बहुत ही कूल पैंट है ये। मैं आपको पहले पैंट्स ही दिखा देती हूँ। पैंट्स के साथ शर्ट्स भी ली हैं मैंने और टी शर्ट्स भी ली हैं। साइड में मैं शिवांश की फ़ोटोज़ लगाती जाऊंगी। नेक्स्ट मैंने लिया है एक ये ये एक कार्गो है, ये बहुत ही डिसेंट सा ये आप देखोगे, इसमें भी नीचे की तरफ मैंने ये वो किया है कि इंश्योर किया है कि लास्टिक हो, ताकि मुझे कटवाने वटवाने का चक्कर ना पड़े कि मुझे छोटी करवानी पड़ेगी ना। इस तरीके की जो पैंट्स होती है ना, ये बहुत अच्छी लगती है मुझे शिवांश के ऊपर। ये आप देखोगे इसमें भी ऊपर की तरफ लास्टिक है, किसी में भी बटन वाला चक्कर मैंने नहीं रखा है। पॉकेट्स बहुत सारी मिलती है इसमें। और ये आप देख सकते हो। एक्चुअली क्या होता है ना, जब भी हम ट्रैवल करते हैं तो बच्चा इतना ज़्यादा बिजी हो जाता है ना, या इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है कि उसे सुसु तब बताता है जब बिल्कुल आने वाली होती है, तो उस टाइम पे बटन वटन खोलना <laughs> थोड़ा सा इरिटेटिंग हो जाता है। तो इसलिए मैं बच्चों के लिए इस तरीके की पैंट्स लेना ज़्यादा प्रीफर करती हूँ। एक मैंने ली है ब्लैक कलर की, इसमें भी नीचे की तरफ इलास्टिक है और यहाँ पर आप देखोगे पॉकेट बड़ी स्टाइलिश सी लगी हुई है चेन वाली। ये हो गई पैंट्स, बेहतरीन मुझे लगी है इनकी क्वालिटी। और पैसे की अगर मैं बात करूँ तो यार ये काफ़ी अफोर्डेबल थे, मतलब वैसे तो इनका प्राइस सात सौ आठ सौ रुपये था, बट सेल में तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये के अराउंड मुझे मिल गई, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ एक ये जो शर्ट्स मैंने मंगवाई हैं, ये आप देख सकते हो। पहली शर्ट मैंने शिवांश के लिए मंगवाई है। इसमें आप स्लीव चाहो तो ऐसे करके भी पहना सकते हो या फिर फुल स्लीव्स भी पहना सकते हो। इसके अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो ये आप देखो फाइव फोर्टी नाइन रुपीज़ का इसका कार्ड है। अब ये फिफ्टी परसेंट में दो सौ ढाई सौ रुपये की आपको पड़ जाती है। इससे ज़्यादा क्या सस्ता लोगे मुझे समझ में नहीं आता। और ये कॉटन की शर्ट है, हंड्रेड परसेंट कॉटन की, क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो डेफिनेटली मैं तो आपको बोलूँगी कि जाओ जाके ट्राई ज़रूर करो। मैंने फर्स्ट टाइम Reliance Trend से इतने कपड़े खरीदे हैं, मैंने कभी भी वहाँ से शॉपिंग नहीं करी, बट तुक्का लग गया तो मैंने कहा चलो चलती हूँ इस बारी। <laughs> ये आप देख सकते हो, एक मैंने मंगवाई है येलो और ब्लू कलर की शर्ट होने वाली है, ये बहुत ही प्यारी है और ये कॉटन की शर्ट्स हैं। इनमें प्राइस टैग मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, फिफ्टी परसेंट ऑफ में ये आपको तीन सौ रुपये की पड़ती है सिर्फ। बहुत ही अच्छी है। पैंट में भी आई थिंक प्राइस टैग तो सब में ही लगे होंगे। मैं आपको एक पैंट का प्राइस बताने की कोशिश करती हूँ अगर मुझे मिल जाता है तो। ये आप देखो, ये वाली पैंट जो मैंने आपको सबसे पहले दिखाई, इसमें प्राइस टैग लगा है एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, मतलब नौ सौ रुपये का, साढ़े चार सौ रुपये की आपको ये पड़ती है। और अगर मैं ब्लैक वाली पैंट जो मैंने आपको दिखाई है, इसमें भी एट नाइन्टी नाइन का टैग पड़ा है, तो साढ़े चार सौ रुपये की आपको ये पड़ती है। तो मुझे लगता है एक अगर आप आठ सौ नौ सौ रुपये में बच्चे के एक जोड़ी कपड़े बनवा लेते हो ना, इससे सस्ता और अच्छी क्वालिटी का इससे सस्ता मुझे नहीं लगता आपको कहीं और से मिलेगा। एक मैंने मंगवाई है शिवांश के लिए, मंगवाई नहीं है एक्चुअली खरीदी है। <laughs> ये आप देखोगे, एक्चुअली मैं ऑनलाइन शॉपिंग ज़्यादा करती हूँ ना, तो मेरी ज़ुबान पे चढ़ा हुआ है मैंने मंगवाई है मंगवाई है, तो ये तो मैं खुद से लाके शॉपिंग करके आई हूँ। ये आप देखो, मैंने एक बहुत ही प्यारी कलरफुल सी टी शर्ट मंगवाई है, फिर से मंगवाई है, खरीदी है। <laughs> इसके प्राइस की अगर मैं बात करूँ, इसका प्राइस है फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो मुझे सिर्फ तीन सौ रुपये की टी शर्ट पड़ी है, बहुत ही प्यारी सी और बहुत डिसेंट। एक और मैं आपके साथ टी शर्ट शेयर कर रही हूँ, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी। इसका प्राइस अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये साढ़े पाँच सौ रुपये का है, तो ये मुझे सिर्फ दो सौ पिछहत्तर रुपये की पड़ी।
ये आप देख सकते हो, ये आप देखिए बहुत ही प्यारी है और इसमें हुडी है, तो शिवांश को ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। इसमें आप देखोगे ना यहाँ पे थ्रेड वर्क हो रखा है, बहुत प्यारी क्वालिटी है, बहुत प्यारी। अगर आपके घर के आसपास Reliance Trend है तो भाई जाओ और ट्राई ज़रूर करना। मुझे तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगे हैं कपड़े, मतलब मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि Reliance Trend से इतने अच्छे कपड़े मिल जाएंगे, बट मिल गए। मैंने एक्चुअली कभी ट्राई ही नहीं किया, मैंने तो ऑनलाइन ज़्यादा मंगवाती हूँ मैं, बट ऑफलाइन मुझे बहुत अच्छे ऑप्शन मिले इस बारी। ये आप देख सकते हो एक शर्ट, और ये शर्ट ना जैसे फुल स्लीव्स की है ना, तो इन्हें आप फोल्ड करके यहाँ पे बटन लगा के भी पहना सकते हो। तो ये कूल शर्ट्स हैं बेसिकली। इसका भी मैं आपको प्राइस बता देती हूँ क्योंकि मैंने किसी के भी टैग नहीं निकाला अभी। ये सिक्स फोर्टी नाइन रुपीज़ की है, हंड्रेड परसेंट कॉटन देख सकते हो आप। तो अगर आप अपने बच्चों को कॉटन की शर्ट्स बनाते हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। सिक्स फोर्टी नाइन की है तो ये फिफ्टी परसेंट में आपको पड़ जाएगी तीन सौ पच्चीस रुपये की। और क्या चाहिए, मुझे नहीं लगता इससे सस्ते कपड़े आपको कहीं और मिल पाएंगे। तो Reliance Trend अगर ट्राई नहीं किया है तो जाके ट्राई ज़रूर करना। शिवांश और दिशा कैसे लग रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इनकी जो मोस्टली फ़ोटोज़ है ना, मैं इनके इंस्टाग्राम पे फॉलो इंस्टाग्राम पे पोस्ट करती हूँ, तो आप फॉलो कर सकते हो इन्हें अगर आप इन्हें देखना पसंद करते हो तो। इंस्टाग्राम का लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। प्रोडक्ट के लिंक मिलेंगे तो वो भी मैं ट्राई करूँगी, अगर मिल जाएंगे तो मैं दे दूँगी, अदरवाइज़ आप अपने नियरेस्ट Reliance Trend पे जाके खुद शॉपिंग कर सकते हो। Thank you, thanks for watching, bye.